नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Free Education में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम Current Affairs 2020 के मोस्ट इंपॉर्टेंट 25 क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हैं। ये 25 क्वेश्चन काफ़ी अच्छे लेवल के क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हमने वही क्वेश्चन सेलेक्ट किए हैं जो आपकी एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण हो सकते हैं और इनको हम बिल्कुल डिटेल में हल करेंगे। जितने भी एक्स्ट्रा फैक्ट बन सकते हैं उन सभी को हम समझते चलेंगे। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। नंबर फर्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया के सबसे खुशहाल देशों की सूची में कौन सा देश लगातार तीसरी बार पहले स्थान पर है? तो खुशहाल देशों की सूची में लगातार तीसरी बार पहले स्थान पर रहा है फिनलैंड देश, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन से हो जाएगा। फिनलैंड जो है ये पहले स्थान पर है, डेनमार्क जो है दूसरे स्थान पर है। यदि हम बात करें स्विट्जरलैंड की तो ये स्विट्जरलैंड जो है ये तीसरे स्थान पर है, ठीक है। और ये जो इंडेक्स है ये दुनिया के एक सौ तिरपन देशों के सर्वे के बाद बनाया गया है और इसमें पूछा जाएगा कि अपने देश भारत की कौन सी रैंकिंग है, तो अपना देश जो भारत है ये एक सौ चवालीसवें स्थान पर है, ठीक है। तो भारत की रैंकिंग आपको विशेष तौर पर याद रखना है, ठीक है। और देखिए इस लिस्ट में टॉप टेन खुशहाल देशों में से नौ जो हैं ये यूरोप के हैं, ठीक है। टॉप टेन जो इस सूची में देश हैं इसमें से केवल नौ कहाँ के हैं, यूरोप महाद्वीप के हैं, ठीक है। तो इतने फैक्ट हैं आपको इस क्वेश्चन से याद रखना है। सेकंड क्वेश्चन है, वर्ष 2020 में कोरोना वायरस के चलते सबसे पहले किस देश ने लॉकडाउन लागू किया था? तो कोरोना वायरस के चलते सबसे पहले लॉकडाउन लागू किया था चाइना ने, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन से हो जाएगा। और देखिए कोरोना वायरस की शुरुआत कहाँ से हुई थी, तो ये भी चीन के वुहान शहर से हुई थी और इसी ने सबसे पहले लॉकडाउन लागू किया था। तो दोस्तों यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें मोटिवेट करें और अपने दोस्तों के साथ स्टडी व्हाट्सएप ग्रुप में इसको शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन जरूर दबा लें ताकि इसी प्रकार के लेटेस्ट वीडियो का अपडेशन सबसे पहले आपको मिल सके और आप हमारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। नंबर थर्ड क्वेश्चन है, अमेरिका की किस कंपनी ने एजुकेशनल कोरोना वायरस नाम की वेबसाइट लॉन्च की है? तो एजुकेशनल कोरोना वायरस नाम की जो वेबसाइट है ये लॉन्च की है गूगल कंपनी ने, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन से हो जाएगा, ठीक है। इस वेबसाइट के माध्यम से जो कोरोना वायरस की महामारी फैली है इसके बारे में सुरक्षा और आधिकारिक जानकारी मिल सकेगी, ठीक है। अब ये जो वेबसाइट है ये गूगल ने लॉन्च की है। तो गूगल क्या है, एक बहुप्रसिद्ध सर्च इंजन है जिसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ अंठानवे में। कब हुई थी? उन्नीस सौ अंठानवे में। इसका मुख्यालय जो है ये कैलिफोर्निया में स्थित है, ठीक है। और कैलिफोर्निया कहाँ पर पड़ता है? यूएसए में, ठीक है। और इसके संस्थापक पूछे जाते हैं गूगल के, तो इसके संस्थापक हैं सर्गेई ब्रिन और लैरी पेज, ठीक है। तो ये फैक्ट भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नंबर चार क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी के मुताबिक कौन सा देश बिजली का तीसरा सबसे बड़ा उत्पादक देश है? तो बिजली का तीसरा सबसे बड़ा उत्पादक देश है अपना देश भारत, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन से हो जाएगा। अपना देश तो है तीसरे स्थान पर, पहले स्थान पर कौन सा है? तो पहले स्थान पर है चीन और दूसरे स्थान पर है अमेरिका, ठीक है। अमेरिका जो है ये दूसरे स्थान पर है और अपना देश भारत जो है ये तीसरे स्थान पर है, ठीक है। यदि हम बात करें प्रति व्यक्ति खपत के मामले में, तो प्रति व्यक्ति खपत के मामले में अपना देश भारत जो है एक सौ स्थान पर है, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नंबर पाँच क्वेश्चन है, I Q S subject ranking 2020 के मुताबिक कौन सा इंस्टीट्यूट देश का नंबर वन प्राइवेट इंस्टीट्यूट बन गया है? तो देश का नंबर वन प्राइवेट इंस्टीट्यूट बन गया है वेल्लूर इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, इसको शॉर्ट में बोलते हैं वी आई टी, ठीक है। और ये कहाँ पर है? तो ये तमिलनाडु में है, ठीक है। इसको आप याद रखेंगे, नंबर वन प्राइवेट इंस्टीट्यूट बन गया है देश का, ठीक है। इसका नाम है वेल्लूर इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी। ये कहाँ पर है? तो ये तमिलनाडु राज्य में है। नंबर छः क्वेश्चन है, जानेज जनसा निम्न में से किस देश के प्रधानमंत्री चुने गए हैं? तो ये जानेज जनसा जो हैं ये स्लोवेनिया देश के प्रधानमंत्री चुने गए हैं। देखिए इससे पहले ये जानेज जनसा दो बार जो है स्लोवेनिया देश के प्रधानमंत्री रह चुके हैं और ये तीसरी बार जो है फिर से प्रधानमंत्री चुन लिए गए हैं। और दोस्तों अब ये स्लोवेनिया देश के प्रधानमंत्री चुने गए हैं, तो स्लोवेनिया देश की राजधानी क्या है? ल्यूब्लियाना। मैं यहाँ पर लिख दे रहा हूँ, स्लोवेनिया देश की जो राजधानी है वो है ल्यूब्लियाना, ठीक है। ल्यूब्लियाना राजधानी है। और यदि हम बात करें मुद्रा की कि मुद्रा क्या है, तो स्लोवेनिया देश की मुद्रा जो है वो यूरो है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नंबर सात क्वेश्चन है, भारत की कौन सी कंपनी दुनिया के सबसे साफ पेट्रोल डीजल बी एस सिक्स की सप्लाई करने वाली पहली कंपनी बन गई है? देखिए दुनिया का सबसे साफ पेट्रोल डीजल कौन सा होता है? बी एस सिक्स का, ठीक है। और भारत की पहली कंपनी कौन सी बन गई है जो बी एस सिक्स की सप्लाई करने लगी है? वो बन गई है इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन। यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अब ये जो इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन है ये पहली कंपनी बनी है भारत की जो कि B S six petrol diesel की सप्लाई करती है। तो इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ उनसठ में। और हेडक्वार्टर कहाँ पर है? हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नंबर आठ क्वेश्चन है, Kosara diagnostics private limited corona virus के लिए टेस्ट किट बनाने के लिए सी डी एस सी ओ से लाइसेंस लेने वाली भारत की कौन सी कंपनी बन गई है? तो ये कोसरा डायग्नोस्टिक्स प्राइवेट लिमिटेड जो है ये पहली कंपनी बन गई है जिसने सी डी एस ओ से लाइसेंस लिया है कोरोना वायरस टेस्ट की किट बनाने के लिए, ठीक है। और अब ये जो पहली कंपनी बनी है तो ये कहाँ पर है? तो ये भारत के अहमदाबाद की कंपनी है, ठीक है। ये जो Kosara diagnostics private limited company है ये भारत के अहमदाबाद में स्थित है, ठीक है। और देखिए जो कोरोना वायरस का टेस्ट होता है उसको क्या बोलते हैं? तो कोरोना वायरस का जो टेस्ट है इसको नाम दिया गया है आर टी पी सी आर, ठीक है। इसको आर टी पी सी आर नाम दिया गया है। तो इसका फुल फॉर्म हमें पता होना चाहिए। इसका फुल फॉर्म होता है reverse trans transcription polymerase chain reaction, इसका फुल फॉर्म होता है जो कोरोना वायरस का टेस्ट है। और ये जो कंपनी ने जिसने लाइसेंस दिया है उसका नाम है सी डी एस सी यू, ठीक है। तो इसका फुल फॉर्म होता है central drugs standard control. Hindi में यदि हम बात करें तो केंद्रीय औषधि मानक नियंत्रण संगठन जो है इसका नाम है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नंबर नौ क्वेश्चन है, हाल ही में पूर्व प्रधानमंत्री इंद्र कुमार गुजराल के भाई सतीश गुजराल का हाल ही में निधन हो गया है, वह किस क्षेत्र से संबंधित थे? तो ये जो सतीश गुजराल हैं ये चित्रकारिता से संबंधित थे, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सी हो जाएगा। और ये जो पूर्व प्रधानमंत्री इंद्र कुमार गुजराल के छोटे भाई थे, ठीक है। देखिए भारत सरकार ने इनको कला के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए उन्नीस सौ निन्यानवे में जो है पद्म विभूषण से सम्मानित किया था, ठीक है। और इनको कला का राष्ट्रीय पुरस्कार तीन बार मिल चुका है, ठीक है। सतीश कुमार को जो है सतीश गुजराल को कला के क्षेत्र में राष्ट्रीय पुरस्कार तीन बार मिल चुका है और उन्नीस सौ निन्यानवे में इनको पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नंबर दस क्वेश्चन है, नए उद्यमियों के लिए सिडबी द्वारा किस नाम से एक विशेष रेलगाड़ी आरंभ की गई है? तो सिडबी द्वारा नए उद्यमियों के लिए स्वावलंबन नाम से एक विशेष रेलगाड़ी, स्पेशल रेलगाड़ी जो है शुरू की गई है, यानी कि सी ऑप्शन सी हो जाएगा। ये जो रेलगाड़ी है पाँच जून 2020 से लखनऊ से वाराणसी तक ग्यारह उद्योगशील शहरों की यात्रा करेगी। अब इसका आरंभ किसने किया है? इसका आरंभ किया है सिडबी ने, ठीक है। तो सिडबी का फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए। सिडबी का फुल फॉर्म होता है small industrial development bank of India, Hindi में भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक। इसकी स्थापना हुई थी दो अप्रैल 1990 में और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? इसका हेडक्वार्टर है लखनऊ में। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नंबर ग्यारह क्वेश्चन है, बत्तीसवें ग्रीष्मकालीन ओलंपिक कहाँ पर होंगे? तो बत्तीसवें ग्रीष्मकालीन ओलंपिक जो हैं ये टोक्यो जापान में होंगे, यानी कि इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सी हो जाएगा। देखिए इनका आयोजन जुलाई 2020 में टोक्यो आयोजन में होना था। कब होना था? 2020 में होना था, लेकिन कोरोना वायरस के चलते इनको रद्द कर दिया गया है। अब इनका आयोजन जो है एक साल बाद 2021 में होगा और कहाँ पर होगा? टोक्यो जापान में ही होगा, ठीक है। तो इसे आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नंबर बारह क्वेश्चन है, रिलायंस फाउंडेशन द्वारा भारत का पहला कोविड नाइन्टीन सेंटर कौन से अस्पताल में बनाया गया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो रिलायंस फाउंडेशन के द्वारा भारत का पहला कोविड नाइन्टीन सेंटर बनाया गया है आपका सेवन हिल्स अस्पताल में, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन से हो जाएगा। अब ये जो सेवन हिल्स हॉस्पिटल है ये कहाँ पर है? तो ये मुंबई में है, ठीक है। और ये किस कौन बना रहा है? रिलायंस फाउंडेशन तैयार कर रहा है। भारत का पहला हॉस्पिटल है कोविड नाइन्टीन सेंटर, ठीक है। और ये सौ बेड वाला रहेगा, ठीक है, जिसमें हर तरह की आधुनिक सुविधाएं उपलब्ध रहेंगी और इनमें कोविड नाइन्टीन के जो मरीज हैं इनका इलाज होगा। नंबर तेरह क्वेश्चन है, एबेल पुरस्कार 2020 किसे दिया गया? तो देखिए एबेल पुरस्कार 2020 की हाल ही में घोषणा की गई है और ये दो लोगों को दिया जाएगा, हेलेल फुरस्टेनबर्ग और ग्रेगरी मार्गुलस, ठीक है, दो लोगों को दिया जाएगा, यानी कि सी ऑप्शन से हो जाएगा उपर्युक्त दोनों, ठीक है। और देखिए जो एबेल पुरस्कार है गणित के क्षेत्र में दिया जाता है, ये गणित का सर्वोच्च पुरस्कार है, ठीक है, इसलिए इसको गणित का नोबेल पुरस्कार भी कहा जाता है। अब ये दो लोगों को दिया जाएगा, हिलेल फुरस्टेनबर्ग और ये ग्रेगरी मार्गुलस। तो ये जो हेलेल फ्रुस्टनबर्ग हैं ये कौन है? तो इजराइल देश के गणितज्ञ हैं और ग्रेगरी मार्गुलस जो हैं ये रूस के अमेरिकी गणितज्ञ हैं, ठीक है, रूस के अमेरिकी गणितज्ञ हैं। और यहाँ पर लिखा है श्रीनिवास एस आर वर्धन, ये नाम इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये श्रीनिवास एस आर वर्धन हैं एकमात्र ऐसे भारतीय गणितज्ञ हैं जिनको 2007 में एबेल पुरस्कार दिया गया था, ठीक है। एकमात्र गणितज्ञ हैं भारत के, इनको 2007 में एबेल पुरस्कार दिया गया था, ठीक है। और एबेल पुरस्कार को गणित का नोबेल पुरस्कार कहते हैं, ये फैक्ट कई बार पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 26 मार्च 2020 को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग द्वारा हुआ जी ट्वेंटी सम्मेलन कौन सा देश ने कराया? तो ये 26 मार्च 2020 को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के द्वारा हुआ है जी ट्वेंटी सम्मेलन और इसका आयोजन जो है ये सऊदी अरब देश ने करवाया। यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए इस सम्मेलन में दुनिया भर के बड़े देशों ने हिस्सा लिया और मिलकर कोरोना वायरस से लड़ने पर बातचीत की, ठीक है। इसमें भारत के प्रधानमंत्री भी शामिल रहे। अब देखिए ये जो जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन है ये वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के द्वारा हुआ है। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग यानी कि वीसी के द्वारा हुआ है। इसमें क्या होता है कि अपने अपने देश के जो बड़े बड़े नेता होते हैं वो अपने अपने देश के वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कॉन्फ्रेंसिंग एक हॉल होता है, सब में एकत्रित हो जाते हैं और ये वीडियो चैटिंग जैसी होती है, वीडियो कॉलिंग उस प्रकार से होती है ये मीटिंग। और ये जो इस इस बार का सम्मेलन है वीसी के द्वारा हुआ है 26 मार्च 2020 को और इसका किसने करवाया है आयोजन? सऊदी अरब देश ने करवाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नंबर पंद्रह क्वेश्चन है, आंध्र प्रदेश सरकार ने निम्नलिखित में से किसे हाल ही में राज्य के पर्यटन विकास निगम का चेयरमैन नियुक्त किया है? तो आंध्र प्रदेश राज्य पर्यटन विकास निगम का चेयरमैन नियुक्त किया गया है हाल ही में अश्वनी लोहानी को। यानी कि इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन से हो जाएगा। यह नियुक्ति जो है एक वर्ष की अवधि के लिए की गई है और अश्वनी लोहानी को आंध्र प्रदेश सरकार में कैबिनेट मंत्री का दर्जा भी दिया गया है। देखिए इससे पहले अश्वनी लोहानी जो हैं एयर इंडिया के सीएमडी और रेलवे चेयर रेलवे बोर्ड के चेयरमैन भी रह चुके हैं, ठीक है। अश्वनी लोहानी जो हैं एयर इंडिया के सीएमडी और रेलवे बोर्ड के चेयरमैन भी रह चुके हैं। नंबर सोलह क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस हर साल मनाया जाता है 21 मार्च को, यानी कि डी ऑप्शन सी हो जाएगा। और देखिए इस दिवस को मनाने का उद्देश्य पेड़ों और वनों के महत्व पर प्रकाश डालना होता है। ये वर्ष 2020 में मनाया गया। तो दो, वर्ष 2020 में अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस की थीम क्या थी? तो वर्ष 2020 में अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस की थीम थी वन और जैव विविधता। क्या थी? वन और जैव विविधता, ठीक है। और 2019 की थीम क्या थी? तो 2019 की थीम थी वन और शिक्षा, ठीक है। तो ये है फैक्ट आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नंबर सत्रह क्वेश्चन है, हाल ही में किस पत्रकार को चमेली देवी जैन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो चमेली देवी जैन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है दो पत्रकार को, आरफा खानम शेरवानी और रोहिणी मोहन को, ठीक है। इन दो पत्रकारों को जो है चमेली देवी जैन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। सी ऑप्शन से हो जाएगा उपर्युक्त दोनों, ठीक है। तो ये आरखा जो आरफा खानम शेरवानी है ये कौन है? तो, तो ये जो है द वायर की पत्रकार हैं और ये रोहिणी मोहन जो हैं ये बेंगलुरु की एक स्वतंत्र पत्रकार हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
नंबर अठारह क्वेश्चन है, हाल ही में हृदय कुमार को किस राज्य का नया मुख्य निर्वाचन आयुक्त नियुक्त किया गया है? तो हृदय कुमार को अभी हाल ही में जो है जम्मू कश्मीर राज्य का नया निर्वाचन आयुक्त नियुक्त किया गया है। और जम्मू कश्मीर के वर्तमान में उपराज्यपाल कौन है? तो जम्मू कश्मीर के वर्तमान में उपराज्यपाल हैं गिरीश कुमार गिरीश चंद्र मुर्मू। कौन है? गिरीश चंद्र मुर्मू। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नंबर उन्नीस क्वेश्चन है, हाल ही में किसकी biography in extraordinary life launch की गई है? तो इन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लाइफ जो है लॉन्च की गई है, बायोग्राफी है, किसकी बायोग्राफी है? मनोहर पारिकर की, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सी हो जाएगा। अब ये इन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लाइफ जो है मनोहर पारिकर की बायोग्राफी है, तो इसके लेखक कौन है? तो इसके लेखक हैं सदगुरु पाटिल और माया भूषण नागलेकर। कौन है? सदगुरु पाटिल और माया भूषण नागलेकर, इन दोनों ने संयुक्त रूप से इस बायोग्राफी को लिखा है। और जो मनोहर पारिकर हैं ये भारत के पूर्व रक्षा मंत्री थे और गोवा के मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं, ठीक है। तो ये फैक्ट भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नंबर बीस क्वेश्चन है, हाल ही में दुनिया की पहली उड़ने वाली कार कहाँ कहाँ बनाई जाएगी? तो दुनिया की पहली उड़ने वाली कार बनाई जाएगी गुजरात में, ठीक है, यानी कि बी ऑप्शन सी हो जाएगा हो जाएगा। और इस कार का नाम क्या रहेगा? इस कार का नाम रहेगा पी ए एल वी। क्या नाम रहेगा? पी ए एल वी। इसका फुल फॉर्म क्या रहेगा? पर्सनल एयर लैंड व्हीकल, ठीक है, और ये जो है गुजरात में बनाई जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस पर्वतारोही ने सातों महाद्वीप में सबसे ऊंचे ज्वालामुखी पर चढ़ाई करने वाले पहले भारतीय बन गए हैं? तो ये सातों महाद्वीपों में से सबसे ऊंचे ज्वालामुखी पर चढ़ाई करने वाले पहले भारतीय बन गए हैं। इनका नाम है सत्यरूप सिद्धांत, यानी कि बी ऑप्शन से हो जाएगा। अब ये चूंकि ऐसा करने वाले पहले भारतीय बने हैं इसलिए क्वेश्चन और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने कोरोना वायरस को लेकर फैली आशंकाओं को कम करने के लिए किस सोशल नेटवर्किंग ऐप पर ऑफिशियल चैट बॉक्स लॉन्च किया है? तो केंद्र सरकार ने कोरोना वायरस के चलते जो अफवाहें फैली हैं, जो आशंकाएं फैली हैं, उनको उनको कम करने के लिए व्हाट्सएप पर एक ऑफिशियल चैट बॉक्स लॉन्च किया है, ठीक है। उस ऑफिशियल चैट बॉक्स का नाम क्या है? उस चैट बॉक्स का नाम है my government corona help desk, ठीक है। यहाँ से जो अफवाहें फैली हैं इनके बारे में सही और सटीक जानकारी मिल पाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नंबर तेईस क्वेश्चन है, हाल ही में माई एनकाउंटर इन पार्लियामेंट नामक पुस्तक का विमोचन किसने किया? तो माई एनकाउंटर इन पार्लियामेंट नामक पुस्तक पुस्तक का विमोचन हुआ है, ये किया है हमारे पूर्व उपराष्ट्रपति हामिद अंसारी ने। किसने किया है? पूर्व उपराष्ट्रपति हामिद अंसारी ने। अब ये पुस्तक है माई एनकाउंटर इन पार्लियामेंट, तो इसके लेखक कौन है? इसके लेखक हैं भालचंद्र मुंगेकर। कौन है? भालचंद्र मुंगेकर, ठीक है। और ये जो भालचंद्र मुंगेकर हैं ये एक प्रतिष्ठित अर्थशास्त्री हैं और राज्यसभा के सदस्य भी रह चुके हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में संसदीय समिति ने कितने राज्यों को केरोसिन फ्री घोषित किया है? तो संसदीय समिति ने अभी तीन राज्यों को केरोसिन फ्री घोषित किया है, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नंबर 25 क्वेश्चन है, हाल ही में हैशटैग सेफ हैंड चैलेंज किसने शुरू किया है? तो हैशटैग सेफ हैंड चैलेंज शुरू किया है डब्ल्यू एच ओ ने, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए, इस चैलेंज में आपको अच्छे से हाथ धोते हुए वीडियो बनाकर किसी भी सोशल नेटवर्किंग साइट पर डालना है, जिससे कि लोग जो हैं जागरूक हो सकें, अपने हैंड अच्छे से वॉश कर सकें और कोरोना वायरस जो फैल रहा है वो फैलना कम हो सके। ठीक है, अब ये किसने शुरू किया है? डब्ल्यू एच ओ ने शुरू किया है। तो डब्ल्यू एच ओ का फुल फॉर्म क्या है? वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, हिंदी में विश्व स्वास्थ्य संगठन। इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई थी 7 अप्रैल 1948 को। ठीक है, इसीलिए जो है हम हर साल 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस के रूप में मनाते हैं। और जो डब्ल्यू एच ओ है इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो इसका हेडक्वार्टर है जेनेवा में, और जेनेवा कहाँ पर पड़ता है? स्विट्ज़रलैंड में पड़ता है। ठीक है, तो यहाँ पर हमारे 25 क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। आप क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है आपके लिए, चैलेंजिंग क्वेश्चन है, इसका आंसर आपको कमेंट करके बताना है। आईसीसी महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2020 का खिताब किसने जीता? आपके लिए चार ऑप्शन भी दिए गए हैं, यदि आप चाहें तो इस क्वेश्चन के बारे में डिटेल भी लिख सकते हैं। तो थैंक यू दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ अपने स्टडी व्हाट्सएप ग्रुप में इसको शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि इसी प्रकार के लेटेस्ट वीडियो का अपडेशन सबसे पहले आपको मिल सके, आप हमारे सबसे वीडियो सबसे पहले वीडियो को वॉच कर सकें। और दोस्तों इसी प्रकार के लगातार जो इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चन होते हैं उन पर हम वीडियो बनाते रहते हैं, तो यदि आप चाहें तो हमारे पुराने वीडियो भी देख सकते हैं हमारी प्लेलिस्ट को विजिट करके। प्लेलिस्ट की लिंक आपको यहाँ पर आई बटन में मिल जाएगी, नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, या फिर अभी आपको स्क्रीन पर तीन इंपॉर्टेंट वीडियो दिख रहे होंगे उनको भी देख सकते हैं। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।